हेलो दोस्तों नमस्कार। बात करिए मार्केट कल कैसा रहेगा। कल फ्राइडे है, हफ्ते का आखिरी दिन, क्या हमें एक बड़ा बुल रैली देखने को मिलेगा, ब्रेकआउट देखने को मिलेगा और क्या nifty 25,250 अबव देखने को मिलेगा या फिर कल हमें nifty 25,000 के लेवल को टेस्ट और ब्रेक करते हुए नजर आएगा कि नहीं। चलिए इन सवालों के जवाब देंगे, बट फिलहाल के लिए आज का जो क्लोजिंग है फ्लैट क्लोजिंग दिया है, चाहे nifty हो चाहे banknifty हो। पूरा दिन अगर आप देखेंगे ना तो आज लॉन्ग पोजीशन ऑप्शन बायर्स के लिए कोई ज़्यादा खास अपॉर्चुनिटी ना के बराबर था। हाँ, ऑप्शन अगर आप राइटर है, आप एक ऑप्शन सेलर है, तो आज का मार्केट राइटर्स का ही था। और इस रेंज बाउंड मार्केट में ट्रेड करना है तो दो ही ऑप्शन है, इधर आप ऑप्शन राइटिंग करना सीख जाइए, अगर नहीं आता है तो सीखिए, और अगर आप स्कैल्पिंग नहीं जानते तो वो भी सीखे, because scalpers के लिए आज स्मॉल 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 पॉइंट्स के लिए प्रॉफिट में ट्रेड करना काफ़ी ईजी था। हावेवर झटके से अनसर्टेन वाला मोमेंटम अपसाइड या डाउनसाइड, उससे थोड़ा सा आपको बचना था। बट टेंशन की बात इसलिए नहीं था because झटके वाला मूव भी ज़्यादा बड़ा आज नहीं था, छोटा मोटा ही मूवमेंटम था और आराम से आप ट्रेड को मैनेज कर सकते थे अगर आप कैपिटल मैनेजमेंट प्रॉपरली यूज़ करते हैं तो। चलिए स्कैल्पिंग ऊपर और भी मैं वीडियो बनाऊंगा ज़रूर आप सबके लिए, बट फिलहाल मार्केट का बात करूं और Telegram channel पे आज हम लोगों ने कोई ज़्यादा TRADE CALL पोस्ट नहीं कर पाई। इनफैक्ट आज हीरो जीरो ट्रेड भी पोस्ट किया था और जिस चीज़ का डर था कि दोनों तरफ जीरो हो जाएगा तो वो तो हुआ ही, और ज़्यादा कोई बड़ा स्पाइक अप गामा ब्लास्ट वाला मोमेंटम देखने को नहीं मिला, इसलिए हम लोग तीन बजे से पहले ही you know खत्म करके निकल गए थे because इंतजार और नहीं हो रहा था, मार्केट पैसा बना के नहीं का मौका नहीं दे रहा था। हाँ, स्कैल्पिंग के लिए करके हम लोगों ने करीब करीब 135 पॉइंट्स के आसपास प्रॉफिट बनाए। तो Telegram channel का जो पेड ग्रुप के ट्रेड्स थे वही फ्री ग्रुप को भी ट्रेड्स कॉल थे, same to same trade call आज हम लोगों ने दोनों चैनल पे पोस्ट किया, पेड एंड फ्री। और आप देख सकते हैं आज स्कैल्पिंग करके nifty और banknifty दो ही ट्रेड किया था, उसमें दो और तीन एंट्रीज किया और वहाँ पे छोटा मोटा स्कैल्प करके पैसा बनाया। हालांकि ऐसा वाला स्विंग मोमेंटम स्कैल्पिंग हम और चाहे तो कर सकते थे, बट समझ में नहीं आ रहा बिगिनर्स कैसे करेंगे या फिर फ्री ग्रुप में पोस्ट करेंगे तो आप लोग ट्रेड को ले पाएंगे कि नहीं। उसी चक्कर में हम लोग ने ज़्यादा कुछ और ट्रेड पोस्ट किया नहीं और सोचा कि इससे अच्छा ये होगा कि बैठे बैठे इंतजार करें और वेट करना। और हम लोगों ने एक पोल भी किया था, आप देखो मैंने यहाँ पे लिखा था आज अगर मेरे पास बंदूक होता तो मैं मार्केट को सच में गोली मार देता, because market दो हफ्तों से ऑप्शन बायर्स के लिए ज़्यादा कोई अपॉर्चुनिटी बना नहीं रहा था। इवन दो हम लोगों ने एक ऑडियंस पोल किया और ऑडियंस पोल में मैक्सिमम लोगों ने जो वोट किया वो है wait watch and avoid trading. तो हम लोगों ने इसलिए ज़्यादा कोई ट्रेड आप लोगों के लिए ज़्यादा पोस्ट नहीं किया, बट Telegram channel जरूर ज्वाइन कीजिएगा for all market related information, updates and free of cost trades call. Link दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। और हम लोग कोई अकाउंट हैंडल नहीं करते, ना ही आपसे कोई कमीशन चार्ज करते हैं, ना ही हम आपके पैसे को मैनेज करते हैं, तो फेक Telegram channel से प्लीज़ बच के रहिएगा। अब कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ पे आ जाता हूँ। कल का बाजार कैसा रहेगा उससे पहले आ जाते हैं सेबी के ऑफिस में जो प्रोटेस्ट चल रहा है। सेबी के एम्प्लॉयज़ प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि जो सेबी के चेयरपर्सन है माधवी पुरी बुच, उनको रेजिग्नेशन देना चाहिए। और I do not know whether it is good और बैड, बट मार्केट में इसका इंपैक्ट इन्वेस्टर्स के माइंड पे, ट्रस्ट के ऊपर ज़रूर हो सकता है।
सिंपल एज दैट. दूसरा एक और इवेंट है आपका Adani group that raises to claim 40,000 crore from retailers and HNI investors in the 3 years via NDCs, यानी कि अदानी ग्रुप अभी और पैसा रेज करेगा मार्केट से। और एक और आपका पता ही है रिलायंस इंडस्ट्री, ऑब्वियसली रिलायंस आज ज़बरदस्त नीचे गिरा, उसके पीछे का रीजन था जो one is to one bonus share का रिलायंस ने अनाउंसमेंट किया था, उसे रिलायंस के बोर्ड ने अप्रूव कर दिया और उसके बाद मार्केट में हुआ प्रॉफिट टेकिंग। बिकॉज ये तो होना ही है, जब बोनस जो देते हैं तो स्टॉक प्राइसेस में थोड़ा बहुत गिरावट होता ही है, विच इज डिविडेंड भी दोगे तो भी स्टॉक प्राइसेस गिरता है। तो ये करेक्शन देना हेल्दी करेक्शन था, इसमें कोई पैनिक वाला सिचुएशन है नहीं। और देखो one is to one bonus दे रहा है तो अच्छी बात है, आपको लोअर वैल्यू वापस एक और अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। In the sense of that कि रिलायंस ने आज मार्केट को थोड़ा नेगेटिव डाउन प्ले किया। कल के लिए बाजार में क्या परिस्थिति होगी, क्या nifty हमें वापस एक पुल बैक करते हुए नजर आएगा या नहीं? चलिए एक एक करके nifty, banknifty दोनों इंडेक्स का बात करते हैं। बट सबसे पहले अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और अभी तक लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया, कमेंट भी नहीं किया तो ये गलत बात है। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा। और कोई भी मन में सवाल है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए nifty का अगर बात करें तो 25,000 आज 200 के लेवल पे मार्केट 25,200 के लेवल पे बाजार ने काफ़ी कोशिश किया इसको रिगेन करने का, होल्ड करने का, सस्टेन करने का, but it didn't work that way. एक बार जो मार्केट ने इसको ब्रेक डाउन किया उसके बाद काफ़ी मशक्कत बाजार ने किया और 25,170 के आसपास मेजॉरिटी टाइम मार्केट ने रहा। और 2 बजे के बाद हम देख ही रहे कि हर बार 2 बजे के बाद मार्केट में गिरावट आता, तो वही हुआ। आज बाजार ने 25,275 तक का भी हाई लगाया है, ऐसा नहीं कि मार्केट ने हाई नहीं लगा, हाई लगाया उसके बाद गिरावट रहा। चलिए कोई बात नहीं, अभी 15 मिनट के चार्ट से पहले मैं आपको एक बार डेली चार्ट nifty का दिखाऊंगा, उसके बाद 15 मिनट का चार्ट और इंपॉर्टेंट लेवल ऑप्शन डेटा भी बता के दूंगा। चलिए डेली चार्ट के हिसाब से लग रहा है कि मार्केट अगर, मार्केट अगर नीचे पुल डाउन करता है तो मार्केट जो फेवरेट स्पॉट होगा, जो you know support level होगा, वो होगा 25,000। और यहाँ पे इंडिकेशन है कि 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, जिसे हम लोग फास्टर मूविंग एवरेज कहते भी है, वो फास्टर लाइन आपका 20 एम आपका 25,000 के लेवल पे है। तो अगर छोटा मोटा 100 200 पॉइंट्स का भी अगर ड्रॉप डाउन देता है, चलो 100 150 पॉइंट्स का भी ड्रॉप देता है मार्केट, तो 25,000 के लेवल के आसपास जरूर एक बार कोशिश करेगा टेस्ट करने के लिए, नहीं तो ब्रेकआउट होने के चांसेस है। अब ब्रेकआउट होने के चांसेस है तो ऊपर कितना लंबा जा सकता है, चलो वो भी दिखा देता हूँ, बट उसके लिए मुझे आना पड़ेगा 15 मिनट के चार्ट पे, बिकॉज अगर आप 15 मिनट्स के चार्ट को देखोगे ना तो आपको दिखेगा कि मार्केट एकदम एक क्विजिन पैटर्न पे है। You can see this line, ये ट्रेंड लाइन दिख रहा है, और ये जो पिंक कलर का लाइन आपको दिख रहा है नीचे वाला, this is nothing but your 200 exponential moving average, जो कि 15 मिनट के चार्ट के हिसाब से है। उस हिसाब से देखा जाए तो मार्केट एकदम नैरो जोन पे यहाँ पे है।
इधर एक ब्रेकडाउन दे दे 25,000 के लिए, 25,000 को चेस करे, नहीं तो एक ब्रेकआउट मार्केट दे दे और 25,200 प्लस हमें दोबारा देखने को मिलेगा और 25,300 नया रिकॉर्ड की तरफ मार्केट कूच करेगा और नेक्स्ट वीक के लिए बाजार कल के लिए एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करेगा। देखो अगर मोमेंटम आया तो नीचे 25,000 है, ऊपर 25,250 के आसपास है और 25,300 के आसपास है। नहीं तो मोमेंटम नहीं आया तो भाई ट्रेड करने का मतलब नहीं बनता, बिकॉज रेंज बाउंड रहेगा। फ्राइडे में एनीवेज आपके सारे प्रीमियम्स हाई है, ऑलरेडी आज प्रीमियम काफ़ी डिके हुआ है और कल भी प्रीमियम डिके होने का रिस्क काफ़ी ज़्यादा रहेगा। तो अगर आप रिस्क ट्रेडर नहीं है और आप ऑप्शन राइटर्स नहीं है, स्कैल्पर्स नहीं है, तो मेरी सलाह ये रहेगा कि आप वेट एंड वॉच कीजिए, अच्छा अपॉर्चुनिटी के इंतजार कीजिए फॉर लॉन्ग पोजीशन अगर आपको ट्रेड करना है। नहीं तो अगर आप शॉर्ट टर्म पे, अगर आप स्विंग मोमेंटम में क्विक इन क्विक आउट कर सकते हैं तो स्कैल्पिंग के लिए आप कुछ कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, नहीं तो फिर do not enter into this market, ठीक है, बिकॉज मार्केट इतना वोलेटाइल है नहीं तो आपके लिए टेंशन वाली बात हो जाएगा। तो कल के लिए अगर ब्रेकआउट मिलता है तो ये ब्लैक लाइन के ऊपर मार्केट को ब्रेकआउट देना पड़ेगा, विच बेसिकली मीन्स अभी ये 25,200 से भी नीचे है, ये दिख रहा है आपको, ये नीचे है और ये दो सौ, नौ, दो सौ का लाइन है, पच्चीस हज़ार दो सौ का लाइन है, तो इसके ऊपर ब्रेकआउट मिलेगा तभी मार्केट में कुछ एक्शन देखने को मिलेगा। फिलहाल के लिए ऑप्शन डेटा क्या कहता है, तो ये हम लोग लेटेस्ट ऑप्शन डेटा पे आ जाते हैं। लेट मी रिफ्रेश दिस. और fifth September, so first of all happy teachers day to all of you. आप सबने काफ़ी कुछ सिखाया है मुझे और उम्मीद करता हूँ कि आगे भी सिखाते रहेंगे, कुछ ना कुछ सीखते रहूँगा मैं आप सबके लिए। और यहाँ पे आ जाते हैं 25,150 के ऊपर मार्केट का करंट क्लोजिंग देख सकते हैं, उसके नीचे है, तो 25,145 पे करंट क्लोजिंग है, विच बेसिकली मीन्स कि ये जो स्पॉट मनी हमारे सामने है दिस इज नॉट राइट, ठीक है। करेक्ट स्पॉट मनी क्या होगा? करेक्ट स्पॉट मनी होगा आपका 25,100 to 25,150, this will be your actual spot money. और दोनों तरफ आप देख सकते हैं, दोनों तरफ ब्लड बाथ था, दोनों तरफ प्रीमियम को डिके किया गया, प्रीमियम कट किया गया, बिकॉज दोनों ही तरफ शॉर्ट बिल्ड है। ऐसा नहीं कि कॉल साइड में ही शॉर्ट बिल्ड था, तो यहाँ पे भी कॉल राइटिंग किया गया, यहाँ पे भी पुट राइटिंग किया गया और शॉर्ट बिल्ड दोनों तरफ है। तो अभी यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि ये इंडिकेट कर रहा है बुल व्यू को, ये इंडिकेट कर रहा है बेयर व्यू को। मार्केट बुल और बेयर के बीच में इतना फंसा हुआ है, कबड्डी कर रहा है, तो मोमेंटम ज़्यादा मिल नहीं रहा। साइडवेज मार्केट में जनरली 0.10% प्लस माइनस का स्विंग nifty में होता है। मैं ये अभी नहीं कह रहा हूँ, मैं पहले भी कह चुका हूँ काफ़ी बार। और आज Telegram channel पे अगर आप जाओगे ना, तो टेलीग्राम पे मैंने स्कैल्पिंग करके जो प्रॉफिट किया उसका लाइव सेंसिबल के साथ मैंने शेयर कर दिया था, आप चाहे तो देख सकते थे। और देखो बैक टू बैक शेयर किया था, बट nifty और banknifty दोनों का डेटा का मैंने यहाँ पे एक अपडेट आप लोगों को दिया था कि nifty कितना स्विंग कर सकता है, banknifty कितना स्विंग कर सकता है। ये सारी इन्फॉर्मेशन ना Telegram channel पे दोस्तों आपको मिल जाएगा, अगर आप फॉलो करेंगे तो मिलेगा। लुक एट दिस, यहाँ पे हम लोगों ने nifty का लिख के दिया था, Nifty bank Nifty both trading flat, Nifty 0.3 है but it can do 0.10% plus minus. Bank Nifty 0.10 पे चल रहा था, प्लस पे था, और ये one zero point two zero plus minus जा सकता है, ये कबड्डी करेगा। तो ये मैंने लिख के दिया और ये साइडवेज का पहला लक्षण है। मार्केट अगर साइडवेज है तो इसी बीच में कबड्डी करता है।
ऑप्शन डेटा के हिसाब से अगर बात करूं तो मेन जो अट्रैक्शन पॉइंट nifty के लिए रहेगा वो होगा 25,200 का लेवल। इसे रीगेन करना जरूरी है अगर बाजार बुल को होल्ड करना चाहता है तो। Now let me write down the important levels for tomorrow, और आप वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक करना मत भूलेगा। 25,150 मिड जोन यहाँ पे है, बुलिश व्यू है या बेरिश व्यू है? देखो जिस हिसाब से मार्केट है ना, मैं बुलिश कह सकता हूँ ना बुलिश बेरिश, बिकॉज मार्केट उतना अच्छा मोमेंटम दे नहीं रहा है, तो फिर एक तरफा मोमेंटम ट्रेड करके फायदा भी नहीं बनने वाला है। So instead of that better option क्या होगा कि आप सेफ ट्रेड करें। ये सारे आपके अपसाइड के रेजिस्टेंस मैंने मार्क कर दिए based on option data, based on technical. और इस साइड का बात करें तो 25,100 का सपोर्ट अगर होल्ड कर ले ठीक है, नहीं तो फिर 25,070 और 50 के बीच में एक सपोर्ट रहेगा और उसके बाद 25,000। कल मेरे हिसाब से अगर मार्केट थोड़ा सा प्रॉफिट टेकिंग करता है और इस 200 ईएमए को ब्रेक डाउन करता है तो 25,000 के आसपास या 25,050 के आसपास एक ड्रॉप डाउन उम्मीद तो मैं कर रहा हूँ। रिवर्सल किया तो 25,250 और 300 के बीच में एक स्विंग मोमेंटम या फिर उसी जोन पे मार्केट एक रेंज बाउंड पे कबड्डी करेगा, यानी कि इस लाइन के ऊपर ब्रेकआउट, इसके इसके लाइन के ऊपर ब्रेकआउट और 25,230 250 के बीच में साइडवेज मोमेंटम वहां पे जाके अटकेगा। फिर 300 तक का सेकंड हाफ में रैली बैक कर लिया तो ठीक है, नहीं तो फिर नेक्स्ट वीक के लिए तैयारी करेगा, साइडवेज मोमेंटम में फ्लैट क्लोजिंग देगा। ये हो गया nifty का फिलहाल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल। अब मेरा फेवरेट इंडेक्स banknifty पे आ जाता हूँ। banknifty के आपके सामने आज का जो क्लोजिंग है ना, मैं आपको पहले दिखाता हूँ, पॉजिटिव है। nifty नेगेटिव था but bank Nifty positive closing दिया है और 51,600 के ऊपर मार्केट ने एक बार ब्रेक जरूर किया बट सस्टेन नहीं किया। और 51,500 के नीचे भी मार्केट ने एक बार ब्रेक डाउन किया, 400 के नीचे ब्रेक डाउन किया और फिलहाल जो क्लोजिंग है वो 473 पे, यानी कि 51,500 वापस कल के लिए अट्रैक्शन पॉइंट रहेगा। गुड न्यूज़ क्या है ना कि कल का जो क्लोजिंग था वो 51,500, 51,400 पे था, आज 73 पॉइंट्स एटलीस्ट पॉजिटिव में तो बंद हुआ है, तो एटलीस्ट 0.14% पॉजिटिव nifty बंद, nifty बैंक बंद हुआ है। तो कल के लिए मार्केट में अगर बुल कंटिन्यू करता है तो एक ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और ब्रेकआउट का सबसे बड़ा लक्षण क्या है, आपके सामने ये तीन ब्लू लाइन दिख रहे होंगे। मैं पहले इसका ब्लू लाइन का जो महत्व है या फिर कैसे बनाया वो प्लॉट किया वो दिखा देता हूँ, उसके बाद आगे का चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जो नीचे वाला ब्लू लाइन है वो तो दिख ही रहा आपको, सपोर्ट यूज कर रहा हूँ मैं, और ऊपर वाला ये blue line based on this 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 चल रहा था, राइट, ये रेजिस्टेंस जोन पे था। बट ये सेकंड वाला जो ये जो ब्लू लाइन है मिडिल वाला, ये था एक्चुअली यहाँ से हम लोगों ने यूज़ किया। देखो यहाँ से यहाँ से डेबिट हुआ, फिर यहाँ यहाँ पे टेस्ट किया, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे टेस्ट किया, फिर यहाँ पे सपोर्ट की तरह यूज़ करा था और अब बाजार बिल्कुल इसी पॉइंट पे आकर रुका हुआ है, करेक्ट है। फिलहाल के लिए सिचुएशन ऐसा है कि मार्केट जब तक इसके ऊपर ब्रेकआउट नहीं देता, मैं वापस कह रहा हूँ, जब तक इस लाइन के ऊपर ब्रेकआउट नहीं देता तब तक एक अच्छा बुल रैली हमें देखने को नहीं मिलेगा। इनफैक्ट नीचे की तरफ अट्रैक्शन पॉइंट पे नीचे का सपोर्ट लेवल को चेस करने का chances in the longer run बना सकता है। ब्रेकआउट किया तो वेल एंड गुड, नहीं किया तो let's get ready for the downside momentum. But अगर वॉलेटिलिटी नहीं है तो थोड़ा टाइम पास बाजार जरूर करेगा अपने आप को टेक्निकल एडजस्टमेंट करने के लिए, ठीक है ना। टेक्निकल एडजस्टमेंट का बात जब कर रहा हूं तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट लेवल दिख रहा है और यहाँ पे आप देखेंगे डेली चार्ट में ये लेवल यहाँ पे क्रॉस बना, हालांकि ये स्मॉलर टाइम फ्रेम का, यानी कि बेसिकली ट्वेंटी ईएमए और 50 ईएमए, ये दोनों स्मॉलर टाइम फ्रेम के हैं, तो हम लोग यहाँ पे डेथ क्रॉस या गोल्डन क्रॉस वाला सिचुएशन नहीं क्रिएट कर सकते। अगर 200 और 50 के बीच में क्रॉस जंक्शन बनता है, डेथ क्रॉस या गोल्डन क्रॉस, तो कह सकता था, बट 20 50 में यहाँ देखा जाए तो 20 ने नीचे से क्रॉस करके ऊपर आया। Basically shorter term bullish view market indicate कर रहा है और इसीलिए आप देखोगे कि रैली ऑलरेडी बना चुका है। अब यहाँ से पॉसिबिलिटी ब्रेकआउट देगा या ब्रेकडाउन देगा वो डिपेंड करता है मार्केट किस दिशा में जाना चाहता है। आज अगर आप देखोगे ना तो ICICI bank, HDFC bank, Axis bank अगर मैं जिक्र करूं, मैं चलो पांच बैंकिंग स्टॉक्स के नाम यहाँ पे लेने से दिखा देता हूं। आज देखिए HDFC bank negative to positive गया, आईसीआईसीआई बैंक साइडवेज पे चला, ज़्यादा कुछ मूवमेंट दिया नहीं, एसबीआई थोड़ा बहुत साथ दिया, एक्सिस बैंक आज साथ दिया, बट इसको काउंटर ऑफ कर दिया कोटक महिंद्रा बैंक ने नेगेटिव में। तो आज मोस्टली एचडीएफसी और हल्का फुल्का एसबीआई ने साथ मार्केट ले गया और एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक दो दो परसेंट रैली पे रहा, बट ये ज़्यादा वेटेज होल्ड नहीं करता, तो it doesn't make any difference to the bank Nifty index. ज़्यादा कुछ इंडेक्स में इंपैक्ट नहीं करता है, हाँ इंपैक्ट करता है बट ज़्यादा कुछ नहीं करता है। अभी पंद्रह मिनट के चार्ट के हिसाब से अगर मैं बात करूँ banknifty का, मोस्टली आप देखोगे तो पूरा दिन सिर्फ रेंज बाउंड पे ट्रेड किया। देखो यहाँ पे देखोगे आप, यहाँ पे ट्रेड करे तो करे क्या, मारपीट वाला मोमेंटम था, call put call put game खेल सकते हैं कबड्डी वाला, जो मैंने एक्चुअली किया भी था और एल्गोज में वो कर भी रहे थे, दस दस पॉइंट के लिए स्कैल्प कर रहे थे। मतलब आप अगर आप एक लॉट पे खेल रहे हो और सिर्फ दस पॉइंट ले रहे हो तो डेढ़ सौ रुपये के लिए आप क्या ही ट्रेड करोगे दोस्तों। So it doesn't make any sense, right. But हम लोग क्या करते हैं ना, हम लोग एक एक बार में 900 क्वांटिटी को ट्रेड करते हैं और 10 पॉइंट लेते हैं तो दस हज़ार नौ हज़ार के आसपास का प्रॉफिट आ जाता है हमारे पास एक झटके में। So we do this because of quantity, because वही तो स्कैल्पिंग का मतलब क्या है, स्कैल्पिंग का मतलब है कि big quantity and smaller points, right, smaller points, यही तो है स्कैल्पिंग। बट मैं जब स्कैल्प कराता हूँ लोगों के साथ, मैं कहता हूँ कि आप बड़े क्वांटिटी को प्लीज़ मत लीजिए, आप स्मॉलर क्वांटिटी में ही ट्रेड कीजिए। पहले आप टेक्निक सीखिए, स्टाइल सीखिए, उसके बाद आप बड़े क्वांटिटी में जाइएगा। तो हम लोग 900 क्वांटिटी, 1800 क्वांटिटी में ट्रेड करते हैं और 10-20 पॉइंट लेते हैं, निकल जाते हैं, फिर एंट्री करते हैं, फिर निकल जाते हैं। That makes very easy. और मनी मैनेजमेंट के साथ जब 900 क्वांटिटी ले रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मैं अपने कैपिटल का 100% यूज़ कर रहा हूँ। I am just maximum using three to five percent of my capital for this 900 quantity, max to max इतना परसेंटेज ऑफ कैपिटल यूज़ करते हैं हम लोग एल्गोज में। बट आप अगर उसी हिसाब से चलेंगे तो आप एक लॉट पे चलेगा। क्वांटिटी से पहले मनी मैनेजमेंट मैटर करता है, because अगर आप मनी मैनेजमेंट नहीं करोगे तो स्कैल्पिंग आपके लिए डेडली डेंजरस बन सकता है। और banknifty का अगर चर्चा करूं तो यहाँ पे सिंपल दिख रहा है कि ये लाइन पे जैसे मार्केट में मैग्नेट फेविकॉल वाला जोर लग गया है, और ये है आपका मनुष्यत वाला, मैं कह रहा हूं इसलिए because ये जोन के बीच में मार्केट इतना टाइट फंसा है, ब्रेकआउट देता है, नीचे आता है, फिर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर जाता है, फिर नीचे आता है, तो यहीं पे जान लेके फंसा हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शन बायर्स का तो बैंड बजा हुआ है fifteen, fifty one thousand four hundred के लेवल पे, और ना बेटा fifty one thousand five hundred plus कर पाता, सस्टेन कर पाता, ना ये 51,000 के नीचे जा रहा है। तो इस बीच में ऐसा फंसा हुआ कि ऑप्शन में लॉन्ग पोजीशन वाले गॉड ब्लेस you, अगर आप स्कैल्पर है तो एंजॉय कर सकते हैं हम लोग की तरह, वरना God bless you already I have said to you guys. कल के लिए भी ऐसा सिचुएशन मैं एक्सपेक्ट तो नहीं कर रहा हूँ, बट हाँ अगर मार्केट में एक ब्रेकआउट मिलता है Let's consider the fact कि कल मार्केट में एक ब्रेकआउट मिला तो हमें क्या देखने को मिलेगा। अगर मार्केट में कल एक ब्रेकआउट आता है तो पॉसिबिलिटी क्या होगा, 51,500, 51,600, ये दो लेवल के आसपास जाने के चांसेस है। इसके बाद किस्मत काफ़ी अच्छा तो यहाँ तक जाने के चांस होंगे, राइट। नहीं तो नीचे की तरफ 51,300, 51,200, ये दो लेवल पे आपको पता ही है भाई बहन वाला रिश्ता, यहाँ पे वॉल ऑफ द मार्केट है और यहाँ पे साइडवेज कंसोलिडेशन बाजार करता है। ये दो ब्रेक किया तो 51,000 को जाएगा, उसके बाद 50,800 पे सपोर्ट है। Now if you ask me am I bullish am I bearish, neither am I. मैं बुलिश भी नहीं हूँ बेरिश भी नहीं हूँ, बिकॉज मार्केट यहाँ पे साफ सूंघ गया है, इसको इसी जगह पे फंसा है। बट अगर हल्का सा बुलिश व्यू के साथ जाना चाहूँगा तो मैं यहाँ पे स्टार वन दूंगा और यहाँ पे स्टार टू दूंगा, मतलब मैं इसके बीच में स्विंग कराऊंगा। उसके बाद जब नेक्स्ट स्टेज में ब्रेकआउट करता है तो ये जाता है तो ठीक है, नहीं तो ये आता है तो ठीक है। अकॉर्डिंग टू दैट एक और सेकंड एंट्री या फिर सेकंड स्टेज ऑफ ट्रेडिंग करेंगे। बट फर्स्ट स्टेज में स्प्रेड बनाएंगे और इसको और इसको मद्देनजर रखते हुए स्प्रेड क्रिएट करेंगे, ताकि इसके बीच में अगर मार्केट है तो भी प्रॉफिट में रहे, इसके ऊपर बाजार जाए तो पोजीशन को थोड़ा एडजस्ट करके अकॉर्डिंग टू दैट बुल या बेयर के व्यू के साथ एक ट्रेंड को सेटअप करेंगे और प्रॉफिट निकालेंगे। सिंपल स्ट्रेटेजी है, बट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड बना सकते हैं अगर आप चाहे तो। बट अगर आपको ये सब नहीं आता है तो आप सिंपल एक का पुट ऑप्शन ले लीजिए और एक का कॉल ऑप्शन ले लीजिए और आराम से बैठे रहिए। बट अगर मार्केट रेंज बाउंड है तो दोनों का प्रीमियम कटेगा, ये बार बार कह रहा हूँ। और इसीलिए अगर आप कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन दोनों हेज पे बाय कर रहे हैं तो वहाँ पे स्कैल्प हेज टेक्निक को अप्लाई कीजिएगा। स्कैल्प हेज टेक्निक यानी कि दोनों साथ में नहीं, दोनों डीले एंट्री कीजिए। अगर लग रहा है कि मार्केट नीचे गिरने वाला है तो पहले पुट का ट्रेड को इनिशिएट कीजिए। जैसे बॉटम बना चुका है उसके बाद रिवर्स करने का उम्मीद दिख रहा है, कंफर्मेशन मिल रहा है, trend initiate the call option और इसका प्रॉफिट निकाल लीजिए। जैसे ये रिवर्स करता है हल्का फुल्का आपके टारगेट डन होते हैं, प्रॉफिट यहाँ से बुक कर लीजिए कॉल ऑप्शन का, और फिर नीचे आने का चांस दिखाता है तो वापस पुट एंट्री कीजिए। तो entry one, entry two and then again call option का entry one, entry two and so on so forth. This is the way which we do. हम लोग स्कैल्पिंग में यही करते हैं और मैं आपको कहूँगा कि आप भी अगर सीख जाते हैं ये करना तो मार्केट में थोड़ा ईजी होगा। हाँ, कुछ चीज़ों का ड्रॉबैक्स होता है, हर चीज़ हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ नहीं होता है, तो मैं ये गारंटी नहीं दे रहा हूँ कि आप इसको सीखेंगे तो पैसा बनेगा, बट आप सही से इस्तेमाल करोगे तो डेफिनेटली पैसा बनने के चांसेस आपके काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे, पोटेंशियलिटी आपका बढ़ जाएगा। चलिए मार्केट को ऊपर आ जाते हैं वापस, ऑप्शन डेटा दिखाते हैं तो आपको क्या कहता है ऑप्शन डेटा। आज पूरा दिन साइडवेज पे कबड्डी किया banknifty और ज़्यादा कुछ मोमेंटम था नहीं, 50 पॉइंट के बीच में ही रहा। तो देखोगे इसलिए इन द मनी और एटीएम के आसपास आप देखोगे ना, ये आपका पहले एटीएम है, ठीक है। तो इसलिए मैं लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ बिकॉज एनएसई के प्लेटफॉर्म पे एटीएम गलत दिख रहा है। तो दिस इज योर एटीएम 51,400, 51,500, जहां पे आप देखोगे इस तरफ थोड़ा बहुत लॉन्ग बिल्डअप अभी भी है बिकॉज मार्केट बुल है, बट यहाँ पे बेयर सेंटीमेंट इंडिकेटेड है, यहाँ पे बुल व्यू इंडिकेटेड है, ठीक है। इस तरह पूरा का पूरा डेटा आपका बुल व्यू को इंडिकेट कर रहा है। तो यानी कि एक छलांग अगर बाजार लगाता है तो पॉसिबिलिटी होगा कि मार्केट 51,500 और 800 के बीच में एक स्विंग मोमेंटम बना सकता है, नहीं तो 51,000 से लेके ये 300 के बीच में ये जोन पे बनेगा।
इधर 300 से लेके 51,000, नहीं तो 500 से लेके 50,800, 51,800 के बीच का स्विंग मोमेंट। तो ये डेटा मैंने ऑलरेडी आपको स्टार्टिंग पे लिख के दे दिया है, तो सोच समझ के ट्रेड कीजिएगा, नहीं आता मत कीजिए, इंतजार कीजिए, वेट कीजिए अच्छी अपॉर्चुनिटी का। ज़रूरी नहीं कि हर दिन पैसा बनाना है, जिस दिन मार्केट को पैसा देना होगा वो दे के जाएगा, बट जिस दिन लेना होगा वो पूरा लेके जाएगा। तो रिवेंज ट्रेडिंग या ज़बरदस्ती ट्रेडिंग नहीं करना, इंतजार, वेट, वॉच, टेक मोमेंट, आपका हिसाब से राइट टाइम आपको लगता है तो एंट्री कीजिए, नहीं करना है तो मिनिमम स्टॉप लॉस लगा के निकल सकते हैं ट्रेड के साथ, ठीक है। That's all from my side guys. हो गया आज का टीचर्स डे का लर्निंग वाला चैप्टर खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आया, लर्निंग पसंद आया तो शेयर जरूर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन क्लिक करना मत भूलेगा। और Telegram channel, जी हाँ, यहाँ पे तो काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन हमेशा शेयर करता हूँ, तो ये भी चैनल को फॉलो करना मत भूलेगा। Thank you so much, wish you guys all the best for tomorrow.